नमस्कार, भविष्यवाणी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि और मंगलवार का दिन है। प्रतिपदा तिथि आज शाम सात बजकर बीस मिनट तक रहेगी। आज रात बारह बजकर तैंतीस मिनट तक धृति योग रहेगा। साथ ही आज सुबह दस बजकर एक मिनट तक रोहिणी नक्षत्र रहेगा। उसके बाद मृगशिरा लग जाएगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से। क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 2 जून की शाम चार बजकर चार मिनट से रात बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग कल यानी कि 1 जून की सुबह पाँच बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर एक बजकर एक मिनट तक रहेगा। और इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 1 जून की सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से शाम छः बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 12 जून की सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट से सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 4 जून की सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट से दोपहर ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 1 जून की सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक और एक बार फिर दोपहर ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट से दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए अच्छा मुहूर्त आज सुबह नौ बजकर बारह मिनट से शाम चार बजकर छः मिनट तक और फिर शाम छः बजकर पच्चीस मिनट से देर रात एक बजकर तीन मिनट तक रहेगा।
जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि एक जून की सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक और एक बार फिर दोपहर ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट से दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि एक जून की सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट से दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब यह अशुभ समय तीन जून की दोपहर दो बजकर बत्तीस मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन सिंह, कन्या, मकर और मीन राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट से शाम पाँच बजकर तीस मिनट तक। मुंबई दोपहर तीन बजकर चौवन मिनट से शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर तीन बजकर पचास मिनट से शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक। लखनऊ दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से शाम पाँच बजकर बारह मिनट तक। भोपाल दोपहर तीन बजकर चालीस मिनट से शाम पाँच बजकर इक्कीस मिनट तक। कोलकाता दोपहर दो बजकर पचपन मिनट से शाम चार बजकर छत्तीस मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर तीन बजकर उनसठ मिनट से शाम पाँच बजकर चालीस मिनट तक और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर तीन बजकर उन्नीस मिनट से शाम चार बजकर पचपन मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो दिशा है दक्षिण और दक्षिण पश्चिम। घर से निकलकर दक्षिण या दक्षिण पश्चिम दिशा में जाइए। अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही दक्षिण या दक्षिण पश्चिम की ओर सात कदम चलिए, फिर क्लॉकवाइज घूमकर अपने काम पर चले जाइए। सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ परिणाम मिलते ही रहेंगे, यानी कि आपके तमाम काम बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे होते रहेंगे।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।